आज मैं आपके लिए आलू का ऐसा चटपटा और क्रिस्पी नाश्ता लेकर के आ गई हूँ जिसे बड़े हो या बच्चे उंगलियां चाट चाट कर खाने वाले हैं। ऐसा सुपर क्रिस्पी नाश्ता जिसे आप महीनों तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए झटपट से रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और तेल के गर्म होते इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच साबुत ज़ीरा। ज़ीरा जैसे ही थोड़ा सा भुन जाए इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और इस तरह से इसे चलाते हुए थोड़ी देर धीमी आंच पे भून लेंगे। जैसे ही ये हल्का सा भुनता है इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ आधा कप प्याज। प्याज को लो फ्लेम पे हल्का सा भूनते हुए ट्रांसपेरेंट कर लेंगे। जैसे ही हल्का सा ये भुन जाता है इसमें डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। मिर्ची की क्वांटिटी अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। अब कुछ पाउडर मसाले ऐड कर देंगे, जैसे कि आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही ऐड कर देंगे इसमें आधा छोटा चम्मच चाट मसाला। हल्का सा भून लेंगे धीमी आंच पे। हल्का सा मसालों को भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि मसाले जले ना, और अच्छे से फिर से एक बार भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए ग्रेट किए हुए आलू और इन्हें भी मसालों में अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे। मसालों के साथ आलू को दो तीन मिनट तक अच्छे से आपको भून लेना है। जैसे ही ये भून जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे सोयाबीन का कीमा आधा कप। यहाँ पे मैंने सोया चंक्स को ही उबाल करके मिक्सी में पीस लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे पनीर का कीमा भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेना है आपको। सोयाबीन ऐड करने से हमारा नाश्ता काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है, बट आप चाहें तो सिर्फ आलू के साथ भी ये मसाला तैयार कर सकते हैं। आलू में सोयाबीन को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसकी जगह पे सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं अपनी मनपसंद। स्वाद अनुसार नमक ऐड करके मिला लेंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। हमारी स्टफिंग यहाँ पे तैयार हो चुकी है। इसे निकाल करके अब ठंडा होने देंगे। इसके बाद एक दूसरे बोल में हम लेंगे आधा कप मैदा। इसमें डालेंगे हम चुटकी भर नमक और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका हम मीडियम थिकनेस वाला घोल तैयार कर लेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि इस तरह का हमारा लम्प्स फ्री बैटर यहाँ पे तैयार हो जाए। इस तरह का बैटर आपको बना लेना है। कंसिस्टेंसी आप इसकी ध्यान से देख लीजिए। इतने देर में हमारी स्टफिंग अच्छे से ठंडी हो चुकी है, तो अब इसे हम शेप दे करके तैयार कर लेंगे। तो अब क्या करना है आपको, अपने मन चाहे शेप में आप इसे बना सकते हैं, चाहे तो गोल भी बना सकते हैं। मैं थोड़े से सिलेंडर शेप में बना रही हूँ ताकि देखने में बहुत ही अच्छे लगें। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा अमाउंट लेते हुए इसे सिलेंडर का शेप दे देंगे कुछ इस तरह से। इसी तरह से आपको सभी को शेप दे करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सभी को शेप दे करके तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे समोसा पट्टी को इस तरह से बारीक थ्रेड्स में कट कर लिया है। आप इसे बहुत ईजिली मार्केट से बाई कर सकते हैं, बहुत ईजिली ये मिल जाता है।
बट अगर आप चाहें तो इसे घर पे भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। मैंने इसे घर पे ही तैयार किया है, तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसे मैंने घर पे तैयार किया है। तो इसे घर पे तैयार करने के लिए आपको लेना है एक कप मैदा। मैदे में डालेंगे चुटकी भर नमक। अब इसमें चुटकी भर नमक ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे नमक को। इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम इसका डो लगा लेंगे। यहाँ पे आपको नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करते हुए इसका डो लगा लेना है, जो कि बहुत ज़्यादा हार्ड या सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। मीडियम सॉफ्ट डो लगाने के बाद इसकी छोटी छोटी से लोइयाँ आपको बना लेनी है एक बराबर। इसके बाद आपको इसे पूड़ी के साइज़ में बेल लेना है। जब तीन आप बेल लें, इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा लें ऊपर। आप चाहे तो घी या बटर भी लगा सकते हैं। तेल को अच्छे से सभी पे फैलाते हुए अप्लाई करने के बाद ऊपर डाल देंगे सूखा आटा। इस तरह से आपको तीनों पर डाल देना है। इसके बाद इन तीनों को एक के ऊपर एक रखना है और एक साथ आपको इसे बेल लेना है। थोड़ा थोड़ा सूखा आटा डालते हुए आपको इसे बेल लेना है। जितनी बड़ी हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी बड़ी मैंने बेली है यहाँ पे, बिल्कुल पतला बेल लेना है इस तरह से। इसके बाद आपको एक मीडियम गर्म तवे में इसे डाल देना है और लगभग कुछ सेकंड से आपको एक साइड से इसे सेकना है, बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है बिल्कुल भी। और इसके बाद इसे तुरंत ही आप पलट दें। जैसे ही हल्का सा ये सिक जाए, इसे पलटने के बाद इस तरह से स्पैचुला से दबाते हुए हम दूसरा साइड भी सेक लेंगे। इसे सेकने के बाद फिर से पलट देंगे और तुरंत ही इसे निकाल लेना है आपको। और इसे निकालने के बाद इसके लेयर्स आपको इसमें से छुड़ा लेने हैं। देखिए तीन लेयर इसमें बने हैं क्योंकि हमने इसमें तीन लोइयों को अटैच किया था। तो इस तरह से आपको यहाँ पे स्प्रिंग रोल शीट मिल जाएगी, या फिर आप इसे समोसा शीट भी कह सकते हैं। तो देखिए कितने पतले पतले तैयार हुए हैं। मेरी हथेलियाँ इसके आर पार बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे रही हैं, बिल्कुल पतले हैं। तो देखा स्प्रिंग रोल शीट या फिर समोसा पट्टी बनाना कितना ज़्यादा आसान है। इसी तरह से बाकी के भी हम तैयार कर लेंगे और जब सभी तैयार हो जाएं तो तीन तीन इस तरह से आपको लेना है एक साथ और इसे बीच से इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद सबसे पहले इसके साइड्स आपको कट कर लेने हैं और इसे एक स्क्वायर शेप दे करके तैयार कर लेना है, जिस तरह का मार्केट में मिलता है ये। इसके साइड्स भी आप बिल्कुल ना फेंकें, उसे आप फ्राई करेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनता है, तो उसे आप फ्राई करके इसी तरह से खा सकते हैं। इसके बाद इस तरह से इसे रोल करने के बाद इस तरह से आपको इसे थ्रेड्स में कट कर लेना है, बहुत आसान है। तो देखा इसी तरह से मैंने इसे तैयार किया था। तो आप भी ऐसे ही घर पे इसे तैयार कर सकते हैं या फिर इसे मार्केट से रेडीमेड ला सकते हैं। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा सूखा मैदा डाल देंगे ताकि ये आपस में बिल्कुल भी ना चिपके और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हमारा नाश्ता तैयार हो। अब क्या करेंगे, जो आलू के पैटीज़ हमने तैयार किए हैं उसे इस तरह से मैदे के घोल में हम डिप करेंगे। इसके बाद इसमें हम लपेट लेंगे उसे अच्छी तरीके से। मैदे के घोल में डिप करने से इसमें जो थ्रेड्स है वो अच्छे से चिपक जाते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से। और इसी तरह से आपको सभी को तैयार कर लेना है। आप चाहे तो इस तरह से पहले से तैयार करके इन्हें फ्रीज़र में आप स्टोर करके इन्हें एक महीने तक रख सकते हैं। जब भी मन करे आपका इन्हें फ्राई करके आप खा सकते हैं।
तो इन्हें तैयार करने के बाद अब हम चलेंगे गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने मीडियम गरम तेल लिया है, इसमें डाल देंगे इन्हें फ्राई करने के लिए। लो टू मीडियम फ्लेम पे आपको इसे दो से तीन मिनट तक उलट पलट करते हुए लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। जब इस तरह से ये सुनहरे से बहुत ही क्रिस्पी से फ्राई हो जाए तो इन्हें आप निकाल लें। इन्हें आप मीडियम टू लो फ्लेम पे ही फ्राई करें, तभी ये क्रिस्पी बनेंगे, नहीं तो जल्दी से ये जल सकते हैं। तो यहाँ पे ये हो चुके हैं अच्छी तरीके से फ्राई। इसे मैं निकाल लूँगी और सभी को ऐसे ही हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रिस्पी ये तैयार हुआ है। हमारा नाश्ता यहाँ पे तैयार हो चुका है जो कि बेहद ही क्रिस्पी है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। So bye guys, see you soon on my next video. Till then take care, thanks for watching my videos, thank you so much.